नमस्कार। हर इंसान के जीवन में कुछ ऐसी बातें होती है ना, उसको छोड़ देना बेहतर है, वरना अगर क्या है दिमाग में एक tension पैदा होती है और वो tension है ना खुद के कारण पैदा नहीं होती, दूसरों के कारण पैदा होती है। एक तनाव, एक एंजाइटी दिमाग में पैदा होती है और इंसान का मन हमेशा एक बेचैन, एक चिंतित रहता और दिमाग में tension ही tension रहती है। दूसरे लोगों के कारण, खुद के कारण तो नहीं। क्या पता दूसरों की हजार tension लेते हैं, अरे यार उसको ये करना चाहिए था, अरे यार वो ऐसा क्यों नहीं कर रहा है, अरे यार लोग ऐसे क्यों कर रहे हैं। बस उन बातों को लेकर दिमाग में कचरा भर लेते हैं और बस दिमाग में tension ही tension लेते रहते हैं। कुछ ऐसी आदतें हैं जिसको आप इग्नोर कर दें, उसको आप छोड़ दें। अगर उनको आप अपने दिमाग में भरोगे ना तो बस आपका दिमाग tension से बढ़ जाएगा और आप अपने लक्ष्य के प्रति डिस्टर्ब हो जाओगे। आपको जाना इधर है और आप जाओगे इधर, आप सोचोगे इधर और आपका दिमाग जाएगा इधर। इसलिए दूसरों के कारण आपके दिमाग में tension क्यों भरना। अपने दिमाग में जो ये मेंटली है ना, बैड मेंटली वाली बातें हैं ना, उसको निकाल देना। जो हो रहा जो होने दो, कोई आपकी बात नहीं मान रहा तो कोई बात नहीं, उसके पीछे मत पड़ो। वो आदतें कैसी हैं, क्या उन आद क्या इन ऐसी आदतों के कारण आप भी tension लेते हो, आपके दिमाग में भी लोड रहता है? अगर ऐसा है तो इन आदतों को छोड़ देना। वो आदतें क्या हैं आज अपन देखेंगे। नंबर वन, आपका कोई खास करीबी है, यानी कि कोई आपका दोस्त है या कोई आपका अच्छा रिलेटिव है, तो अगर आपके एक बार से समझाने से वो नहीं समझ रहा है, दो बार समझाने से नहीं समझ, तीन बार नहीं समझ रहा, उसको उसका हाल पर छोड़ दो। आप उसको अच्छी एडवाइस दे रहे हो, लेकिन अगर वो उस एडवाइस को एक्सेप्ट नहीं कर रहा है ना, तो उसको आप छोड़ दो, आप उसके पीछे पीछे मत भागो। उसके कारण से आप अपने दिमाग में तनाव मत लो। एक हिंदी में कहावत है, जब कोई मरता है ना तो इंसान उसके साथ में कंधा दे देता है, लेकिन उसके साथ में जलता थोड़ी है। कहता है ना कि कंधा दे दिया जाएगा लेकिन उसके साथ में जलेगा नहीं। तो इसीलिए यही तो अगर वो tension में है तो आप tension में क्यों होते हो? आप उसको समझा रहे हो एक बार, दो बार, तीन बार, वो नहीं समझ रहा, उसके हाल पे छोड़ दो, वो खुद उस परिस्थिति पर निपटता रहेगा। बस आप ऐसे ही लोड लेके चलते हो, अरे यार वो ऐसा क्यों कर रहा है यार, उसको ऐसा नहीं करना चाहिए था यार, वो ऐसा नहीं समझ रहा है, बस उसको लेकर आपके दिमाग में tension tension भरी रहती है। ऐसा मत करना, समझाना उसे अच्छी तरह से समझाना, उसका हित अहित उसको समझाना, वो समझे तो ठीक, नहीं तो उसके उसके हाल पर छोड़ देना। सेकंड, जब बच्चे बड़े हो जाए ना तो बच्चों के पीछे दौड़ लगाना छोड़ दीजिए।
हर माँ बाप को अपने बच्चे की tension होती है, लेकिन जब बच्चा बड़ा हो जाए, जब बच्चा अपना हित अहित समझने लग जाए ना, तब उसको आप एक बार समझा दे, दो बार समझा दे, लेकिन उसके पीछे दौड़ मत लगाइए। आजकल की जनरेशन के बच्चे क्या करते हैं, वो अपना हित अहित अच्छी तरह समझते हैं और वो माँ बाप को बहुत कम वैल्यू देते हैं। तो आप अपने बच्चों के पीछे दौड़ लगाना छोड़ दीजिए, आप उनको चौबीस घंटे उनके पीछे रहना छोड़ दीजिए। आप ठीक है, आपको उनके भविष्य की चिंता है, लेकिन अब वो भी तो बड़े हैं, वो भी तो अपना हित अहित समझते हैं ना। आप उनको लेकर बार बार अपने दिमाग में tension लेते रहते हैं, अरे यार वो ऐसा क्यों कर रहा है, मेरा बेटा ऐसा क्यों कर रहा है, मेरा बेटा ऐसी आदतें क्यों अपना रहा है। अरे यार आपने उसको समझाया, उसकी अच्छी एज हो गई है, वो अपना हित अहित समझता है, तो आप उसके पीछे बार बार दौड़ मत लगाओ, वरना आपके दिमाग में ऐसी tension घूमती रहेगी। इच्छा और क्षमता में बहुत फर्क है, ध्यान रखना। अपने खुद से बहुत ज़्यादा अपेक्षा मत रखें। इच्छा तो क्या होती है, इच्छा तो कहते हैं कि इंसान बड़े बड़े राजाओं की भी इच्छा पूरी नहीं हुई है। इच्छा तो अनंत और अपार होती है इच्छा तो, लेकिन क्षमता, आपके शरीर की क्षमता कितनी है काम करने की, वो सोचिए। आपकी इच्छा तो बहुत है कि मैं पूरे विश्व का नंबर वन आदमी बन जाऊं, लेकिन आपकी क्षमता, आपकी कैपेबिलिटी कितनी है काम करने की, वो देखिए आप। इसीलिए अपने खुद से ज़्यादा अपेक्षा मत रखिए। अपनी जितनी ज़्यादा क्षमता हो ना, उस कैपेबिलिटी के अनुसार ही कार्य करें। अगर आप अपनी इच्छा को ज़्यादा महत्व दोगे और उतनी कैपेबिलिटी अगर आपकी शरीर में नहीं होगी ना, तो आप बार बार दिमाग में tension लेते रहोगे, यार मेरा वो कार्य पूरा नहीं हुआ यार, मुझे वो करना था यार, मुझे वहाँ जाना था यार, बस दिमाग में tension लेते रहते हो। ऐसा कभी मत करना। जितनी अपने शरीर में क्षमता है ना, उतनी ही इच्छा रखना। कोई पीठ पीछे बुराई करे तो करने देना। बहुत से लोग क्या करते हैं और दिमाग में tension लेकर घूमते हैं, मन में एकदम एकदम बेचैन रहते हैं, अरे यार वो मेरी पीठ पीछे बुराई कर रहा है, अरे यार वो लोग मेरी बुराई कर रहे हैं। जीवन में एक बात ध्यान रखना, बड़े बड़े विद्वान लोगों ने कहा है, इस जीवन में आप अच्छा करोगे ना तो बुरे लोग आपकी बुराई करेंगे, और इस जीवन में आप बुरा करोगे ना तो अच्छे लोग आपकी बुराई करेंगे। कोई ना कोई तो आपकी बुराई अवश्य करेगा इस संसार में, इस वर्ल्ड में। तो ध्यान रखना जीवन में, लोग आपकी बुराई करें तो करने दे, उनको लेकर आप दिमाग में tension ना लें।